गुरुजी राधे राधे। गुरुजी श्री हरिवंश। गुरुदेव आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। गुरुजी मेरा प्रश्न यह है कि चौरासी लाख योनियों में पाप और पुण्य केवल मनुष्य योनि में ही होते हैं, ऐसा हमने सुना है। जब हम चौरासी लाख योनियां भोग कर आ गए हैं तो इस मानव रूप में हमारा पूर्व का प्रारब्ध कहाँ रहा?
हुआ है तो।
स्टॉक तुम कोई गोदाम देखा है क्या अपना? कितना भरा हुआ है। तो जो मनुष्य जन्म है, ये समझो कि गोदाम से आज के खाने के लिए अनाज निकाल के पिसवा के रोटी बना के खा रहे हैं, लेकिन गोदाम तो बहुत बड़ा जमा है। अगर हम करोड़ों बार मनुष्य बने, करोड़ों बार भोगें, तो भी गोदाम खाली नहीं होने वाला, अनंत जन्मों का गोदाम भरा हुआ है। तो तुम तो कुछ बातें जानते हो कि भाई अन्य योनियों को भोग करके, ऐसा नहीं कि आप तिरासी लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे योनियां भोग के ही आ रहे हैं, ऐसा नहीं है। संस्कृति मांझ बरियाई के पायो, सेवक जी महाराज, संस्कृति मांझ बरियाई के पायो, जो मानुष देह वृथा कत डारत। गोस्वामी तुलसीदास जी, कबहू का करि करुणा नर देही, देत ईस बिनु हेतु सनेही। बीच योनियों के चक्र को रोक दिया और निकाल करके उसे मनुष्य शरीर बना दिया। अब आपका जो पूर्व संचित पुण्य है और पाप है वो आपको दुख और सुख देगा, लेकिन आप इस समय भजन करके पुण्य और पाप दोनों को भस्म कर सकते हैं, पूरे गोदाम में आग लगा सकते हैं। नया पाप होने न दीजिए, पुराने पाप को भगवान की शरणागति से भस्म कर दीजिए, और जो हमारे आगंतुक पूर्व से निश्चित हो चुका है भोग, वो हम भोग लेते हैं राधा राधा कहकर, तो मुक्त हो जाएंगे, प्रभु को प्राप्त हो जाएंगे। समझ रहे हो? अगर फिर हम नया पाप और पुण्य एकत्रित किया तो उसी गोदाम में जाके लग जाएगा। कितना गोदाम भरा है, गोदाम। भीष्म जी कह रहे सौ जन्म तक हम देख रहे हैं, कोई हमने पाप नहीं किया। भगवान कहे और आगे बढ़ो, गोदाम है छह महीना बाणों के, एक अपराध का फल। जो राजा थे तो एक सांप को ऐसे धनुष की नोक से उठाया और बबूल के कांटे थे उसमें फेंक दिया, घुस के वो कई दिन तक तड़प तड़प के मरा। कोई भी जीव मारने का अधिकार नहीं आपको, हटाने का अधिकार है। आपके ऊपर आक्रमण कर रहा, बचाव पक्ष में मर जाता है, बात अलग है। आपको हत्या करने का नहीं। मतलब सांप है, बिच्छी है, इनका भी स्वभाव, इनको भी भगवान ने रचा है। ऐसे कोई आपको नहीं काटेगा। आपकी या तो मृत्यु निश्चित हो गई उससे तो काटेगा, या आपके द्वारा कोई नवीन कर्म उसके ऊपर बन जाए, उसको लगे कि अब मैं फंस गया, तो कोशिश करेगा आपके ऊपर, क्योंकि उसके पास एक ही बचाव पक्ष है, मुंह। तो थोड़ी सांप है, मार दो मार दो, मार दिया तो उसकी हत्या का भी तो उसी सांप का जो कई दिन तक बबूल के कांटे में फंसा तड़प तड़प के मरा, तो भीष्म जी को बाणों की सैया पर छह महीना भोगना पड़ा।
एक तितली की गुदा में कांटा डाल के छोड़ दिया तो अणिमांडव्य ऋषि का चरित्र पढ़ के देख लीजिए। कर्म को ऐसा समझो जैसे बट वृक्ष का बीज इतना बड़ा होता है, जैसे अजवाइन का बीज होता पर वो जब अपना रूप धरता है तो विशाल होता है। तो कर्म का ये बीज है जो तुम कर रहे हो, इसका वृक्ष बनेगा। तो आपको लगेगा जैसे किसी को आपने गंदी हरकत से छेड़ा, पाँच मिनट का कर्म बना, और न्यायालय में जब इसका दंड दिया जाएगा तो दस वर्ष की सजा, बीस वर्ष की सजा। पहले तो वर्षों लगेंगे मुकदमेबाजी में, वो दंड अलग से भोगो, इसके बाद फाइनल में सजा होगी तो आपको लगेगा पंद्रह मिनट बीस मिनट की हमारी गलती का इतना बड़ा दंड, ये यहाँ है, ये तो इसका ब्याज है, मूल अभी और आपको मिलेगा, नर्क में जाकर उसका दंड मिलेगा। इसीलिए तो डरना चाहिए, जब ज्ञान नहीं तो नहीं डर रहे, नहीं तो डरना चाहिए। कानून के विरुद्ध, भगवान का बनाया हुआ कानून गीता जी है, भागवत है, उसके विरुद्ध आचरण करोगे तो यहाँ भी दंड मिलेगा और वहां भी दंड मिलेगा। तो ऐसे ही आप जैसे सोचे कि हमने तो कर्मों का फल भोग लिया, तो ऐसा नहीं है। बीस साल की यहाँ सजा हुई, लाठी चली, बदनामी हुई, बेइज्जती हुई, ये सब। अब इसका जो मूल बीज बना था तुम्हारे अंदर, वो नरक में जाके भस्म होगा। वहां से फिर तुम्हारे इस स्वभाव के कारण तुम्हें नीची योनियों में पटका जाए। अरे ऐसा थोड़ी,